नमस्ते, नमस्कार, मेरा नाम है संदीप कुमार शुक्ला, आप देख रहे हैं class twenty four S S C exams. देखिए, जब भी आप किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं, वो चाहे रेलवे का एग्जाम हो, एसएससी हो, या किसी स्टेट का एसआई कांस्टेबल हो, लेखपाल हो, यूपीएससी हो, स्टेट पीसीएस का एग्जाम हो, बहुत बहुत सारे एग्जाम्स होते हैं। एक बड़ा सवाल होता है कि सर वैकेंसी आएगी कि नहीं आएगी, हम तैयारी कर रहे हैं। रेलवे में क्या हुआ, रेलवे में ग्रुप डी हो गया, एनटीपीसी हो गया, अब एक सवाल है कि वैकेंसी कब आएगी, एएलपी कब आएगा, एएलपी आने का चल रहा है बट एएलपी कब आएगा, आरपीएफ कब आएगा, एक सबसे बड़ा सवाल होता है। बट एसएससी में ऐसा नहीं है, S S C is on fire, S S C बिल्कुल आग ला के रखा हुआ है ना, मतलब एसएससी ने ऐसा कर दिया कि हम खुद भी यकीन नहीं कर पाते कि ये क्या है, ऐसा इतनी फास्ट कैसे हो सकता है। एसएससी ने लगभग एक लाख वैकेंसी का जखीरा आपको दे दिया है एक साल का, दो हज़ार तेईस का। दो हज़ार बाईस नहीं हुआ नौकरी, नहीं हुआ सिलेक्शन, कोई दिक्कत नहीं है। दो हज़ार तेईस में आपके पास में एक लाख प्लस वैकेंसी है। मैं बोला तो उंगली में गिन के दिखा दूंगा कि देखो एक लाख वैकेंसी कितनी है आपके पास में। तो एसएससी की तैयारी आप कर रहे हैं। और एक और चीज बता दूं मैं, एसएससी का लेवल ऐसा होता है जैसे cgl है, अगर आप ssc cgl की तैयारी कर लेते हैं, जीके, मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, अगर आप ssc cgl level की तैयारी करते हैं तो यकीन मानिए इंडिया का जितने भी वनडे एग्जाम्स है, चाहे किसी स्टेट का एसआई कांस्टेबल हो, लेखपाल हो, पटवारी हो, पटवार हो, रीट सीटेट कोई कोई हो, या किसी स्टेट का C D S N D A F CAT क्यों ना हो, कोई भी एग्जाम हो, आपका काम हो जाएगा अगर आपने cgl लेवल की तैयारी कर ली। तो आप हमेशा कोशिश कीजिए कि ये मान के चलिए कि आप cgl तैयारी कर रहे हो, cgl की तैयारी करोगे तो आपके सारे एग्जाम्स कवर हो जाते हैं। एसएससी का कैलेंडर, ऑफिशियल कैलेंडर आ चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप देखिएगा एसएससी का कैलेंडर आपके सामने दिखा देता हूं मैं। आप यहाँ पे देखिए वैकेंसीज कितनी है आपके पास में। एसएससी जीडी का एग्जाम जनवरी में है, जनवरी में डेट आ गई दस जनवरी से चौदह फरवरी तक है, कुछ जगह पे बारह फरवरी है। एसएससी जीडी आपको पता है पैंतालीस हजार वैकेंसी है जीडी का। मैं उम्मीद करता हूँ फॉर्म भर दिया होगा क्योंकि अभी तो फॉर्म बंद हो चुका है क्योंकि छह दिन बाद एग्जाम है। उसके बाद में सीएचएसएल का एग्जाम मार्च में होने वाला है। सीएचएसएल में भी पांच हजार वैकेंसी तो अनाउंस किया है, ये पांच हजार का दस हजार हंड्रेड परसेंट होगा। उसके बाद में एमटीएस का वैकेंसी आने वाला है, notification आने वाला है अप्रैल में, एमटीएस का पेपर है। मतलब देखिए, और कमाल की बात यह है इनका लेवल चाहे सीएचएसएल हो, चाहे जीडी हो, चाहे एमटीएस हो, एक नॉर्मल लेवल है। अगर आपने अगर cgl लेवल की अच्छी तैयारी की है ना तो ये एग्जाम आपके ऐसे चुटकियों में निकलेंगे, चुटकियों में निकालोगे, गारंटी है। उसके बाद आगे जाएंगे तो आपका selection post examination phase nine है, फेज इलेवन है, ये आपका होने वाला है कब, मई जून में होने वाला है। तो मई देखिए जनवरी पेपर जनवरी फरवरी में है, फिर मार्च में, अप्रैल में, मई जून का हो गया। उसके नीचे जाएंगे तो आपका सीएचएसएल का फिर से एग्जाम, सॉरी cgl का फिर से टायर वन है जून जुलाई में। मतलब cgl का अभी जो cgl हुआ है दिसंबर में, अब वो फिर से cgl का टायर वन होने वाला है कब आपका, जून जुलाई में होने वाला है। उसके बाद सीएचएसएल की फिर से, तो सीएचएसएल का फिर से होगा आपका जुलाई अगस्त में। एक सीएचएसएल होने वाला है कब आपका, मार्च में, और एक सीएचएसएल फिर, फिर से कब होने वाला है आपका, जुलाई अगस्त में। उसके बाद में एमटीएस की बात करो तो एमटीएस का फिर से एग्जाम होने वाला है अगस्त सितंबर में। मतलब आपको दो दो एग्जाम मिल रहा है। देखिए एक एमटीएस मिल रहा है आपको अप्रैल दो हज़ार तेईस में और एक एमटीएस मिल रहा है आपको अगस्त सितंबर में। मतलब छह महीने के अंदर दो एमटीएस, छह महीने के अंदर दो सीएचएसएल, छह महीने के अंदर दो जीडी, छह महीने के अंदर दो cgl, दो cpo. One lakh plus vacancy है, वन लाख प्लस वैकेंसी।
एक लाख वैकेंसी मायने रखती है। ये पूरी वैकेंसी जो यहाँ पर दी हुई है, सारी वैकेंसीज का मैं स्क्रीनशॉट, वो पी डी एफ जो है ना, या जो पी डी एफ मैंने लगाई है, ये पूरी पी डी एफ आपको दे दूंगा, आराम से आप इसको पढ़ लीजिएगा। ये कौन कौन सा एग्जाम कब है, मैं एक बार हल्का सा ओवरव्यू देता हूँ आपको, तो आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। यहाँ पर आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि थोड़ा स्क्रीन छोटी है। यहाँ पर पहला आपका जी डी का पेपर है जनवरी में, दस जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। उसके बाद सी एच एस एल है मार्च में होगा, उसके बाद एम टी एस अप्रैल में होने वाला है, उसके बाद सिलेक्शन पोस्ट वाला मई जून में है, cgl का टायर वन फिर से होगा जून जुलाई में, उसके बाद में सी एच एस एल का टायर वन फिर से होगा जुलाई अगस्त में, एम टी एस फिर से होगा अगस्त सितंबर में, फिर cpo जो दिल्ली पुलिस एस आई कांस्टेबल होते हैं ये होगा आपका अक्टूबर में, उसके बाद में जूनियर जे ई का एग्जाम अक्टूबर में होने वाला है, stenographer अक्टूबर नवंबर में होने वाला है, और आपका जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर अक्टूबर नवंबर दो हज़ार तेईस में होने वाला है। ये तो हो गया आपका दो हज़ार तेईस का। उसके बाद एक और वैकेंसी का यहाँ पे दिया हुआ है दो हज़ार चौबीस तक का भी बताया है। दो हज़ार चौबीस में देख लीजिएगा, फिर से सेंट्रल सेक्रेटरी का हो गया, यू डी सी हो गया, stenographer हो गया, जे एस एल डी सी हो गया, सेंट्रल सेक्रेटरी फिर से हो गया, नॉन स्टॉप वैकेंसीज है। मतलब अगर आप ईमानदारी से तैयारी करते हैं तो जनवरी चल रहा है अभी, जनवरी दो हज़ार तेईस चल रहा है, आप यकीन मानिए यहाँ पर इन्हें कैलेंडर में फरवरी मार्च दो हज़ार चौबीस तक का दे दिया है, मार्च दो हज़ार चौबीस तक का दिया है। एक लाख वैकेंसी है, वन लाख वैकेंसी है। अगर ये वन लाख वैकेंसी अगर आपने अच्छे से पढ़ाई कर ली, इसमें कोई ना कोई में सेट हो जाओगे। स्पेसिफिक तीन चार पांच एग्जाम जो हमेशा फोकस में रखना, सी एच एस एल हो गया, जी डी हो गया, एम टी एस हो गया, ये तीन एग्जाम हो गया, cgl cpo हो गया, ये पांच एग्जाम हो गए। stenographer के साथ ऐसा कि stenographer में steno वाली टाइपिंग चाहिए, जे ई के साथ ऐसा कि जे ई में आपका टेक्निकल होना चाहिए। बट ये जो पांच एग्जाम है cgl, सी एच एस एल, M T S, आपका cpo और आपका कौन नेक्स्ट हो गया आपका कौन सा हो गया, cgl, सी एच एस एल, M T S और जी डी हो गया और cgl cpo हो गया। ये अगर आप पांच छह एग्जाम्स आप रखेंगे, हंड्रेड परसेंट किसी न किसी एग्जाम में आपका पक्का होना है। लगातार जुड़े रहिए, चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। यहाँ पर लगातार एसएससी के नॉन स्टॉप पर दो चैनल है अपने पास, class twenty four main, class twenty four S S C exam, लगातार क्लास चल रही है। सी एच एस एल की पूरी क्लासेस चल रही है मेन वाले चैनल में। यहाँ पर जी डी की स्पेशल क्लास मैं लेता हूँ, करंट अफेयर्स की लगातार क्लास चल रही है, जुड़े रहिएगा। कमेंट सेक्शन ओपन है, कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके बताइए कि कौन सी क्लास आपको चाहिए। जो भी क्लास की आप डिमांड करेंगे उस क्लास को आपको फुलफिल किया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो लाइक करिएगा। एक दूसरी बात यह है कि हर एग्जाम का जितने भी एग्जाम्स हैं उसमें एज क्राइटेरिया क्या होता है, क्वालिफिकेशन क्या होता है, कब पेपर होगा, कितनी वैकेंसी आएगी, सारी चीज़ों पर स्पेशल वीडियोज मैं कर दूंगा, मैं इंडिविजुअल कर दूंगा, लगातार प्लेलिस्ट बना दूंगा C G L, C H S L, C P O, M T S की नॉन एग्जाम्स की, उनको आप देखते रहिए लगातार तरीके से और आप पढ़ाई करते रहिए, मेहनत करते रहिए, हम आपके साथ हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।